साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है सबसे बड़ा पुण्य। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। एक राजा बहुत बड़ा प्रजापालक था। हमेशा प्रजा के हित में प्रयत्नशील रहता था। वो राजा इतना कर्मठ था कि अपना सुख, ऐशो आराम सब छोड़कर सारा समय जन कल्याण में ही लगा देता था। यहाँ तक कि जो मोक्ष का साधन है, यानी भगवान का भजन, उसके लिए भी वो राजा समय नहीं निकाल पाता था। अब एक दिन सुबह के समय राजा वन की तरफ भ्रमण करने के लिए जा रहा था कि राजा को एक देव के दर्शन हुए। राजा ने देव को प्रणाम करते हुए उनका अभिनंदन किया और देव के हाथों में एक लंबी चौड़ी पुस्तक देखकर राजा ने देव से पूछा, महाराज, आपके हाथ में ये क्या है? देव ने कहा, राजन, ये हमारा बही खाता है जिसमें सभी भजन करने वालों के नाम हैं। राजा ने जब ये सुना तो निराशा युक्त भाव से कहा, कृपया देखिए तो सही, इस किताब में कहीं मेरा नाम है भी या नहीं। अब वो देव महाराज किताब का एक एक पृष्ठ उलटने लगे, परंतु राजा का नाम उन्हें कहीं भी नजर नहीं आया। राजा ने जब देव को चिंतित देखा तो राजा ने कहा, महाराज, आप चिंतित ना हो, आपके ढूंढने में कोई भी कमी नहीं है। वास्तव में ये मेरा दुर्भाग्य है कि मैं भजन कीर्तन के लिए समय नहीं निकाल पाता, इसीलिए इस बही खाते में मेरा नाम नहीं है। उस दिन राजा के मन में एक आत्मग्लानि सी उत्पन्न हुई, लेकिन इसके बावजूद राजा ने इसे नजरअंदाज कर दिया और राजा पुनः परोपकार की भावना लिए दूसरों की सेवा करने में लग गए। कुछ दिनों के बाद राजा फिर से सुबह वन की तरफ टहलने के लिए निकले तो राजा को उन्हीं देव महाराज के दर्शन हुए। इस बार भी उनके हाथों में एक पुस्तक थी और इस पुस्तक के रंग और आकार में बहुत भेद था। ये पुस्तक पहले वाली से काफी छोटी थी। राजा ने फिर से देव को प्रणाम करते हुए पूछा, महाराज, आज कौन सा बही खाता आपने हाथों में लिया हुआ है? देव ने कहा, राजन, आज के बही खाते में उन लोगों का नाम लिखा है जो ईश्वर को सबसे अधिक प्रिय हैं। राजा ने कहा, वो लोग कितने भाग्यशाली होंगे, निश्चित ही वो लोग तो दिन रात भगवान के भजन कीर्तन में लीन रहते होंगे। क्या इस पुस्तक में कोई मेरे भी राज्य का नागरिक है? देव महाराज ने बही खाता खोला और ये क्या, पहले पन्ने पर पहला नाम राजा का ही था। राजा ने हैरान होकर पूछा, महाराज, मेरा नाम इसमें कैसे लिखा हुआ है? मैं तो मंदिर भी कभी कभार ही जाता हूँ। देव ने कहा, राजन, इसमें हैरानी की क्या बात है? जो लोग निष्काम होकर संसार की सेवा करते हैं, जो लोग संसार के उपकार में अपना जीवन अर्पण करते हैं, जो लोग मुक्ति का भी लोभ त्याग कर प्रभु के निर्बल संतानों की सेवा सहायता में अपना योगदान देते हैं, उन त्यागी महापुरुषों का भजन स्वयं ईश्वर करता है। देव ने राजा को कहा, ए राजन, तू मत पछता कि तू पूजा पाठ नहीं करता, लोगों की सेवा कर, तू असल में भगवान की ही पूजा करता है। साध संगत जी, परोपकार और निस्वार्थ लोक सेवा किसी भी उपासना से बढ़कर है। इसके बाद देव महाराज ने राजा को वेदों का उदाहरण देते हुए कहा कि कर्म करते हुए सौ वर्ष जीने की इच्छा करो तो कर्म बंधन में लिप्त हो जाओगे। राजन, भगवान दीन दयालु हैं, भगवान को खुशामद नहीं भाती, बल्कि भगवान को तो आचरण भाता है। और सच्ची भक्ति तो यही है कि परोपकार करो, दीन दुखियों की सेवा करो। अनाथ, विधवा, किसान एवं निर्धन आज अत्याचारियों से सताए जाते हैं, इनकी यथाशक्ति सहायता और सेवा करो, और यही परम भक्ति है। राजा को आज देव के माध्यम से बहुत बड़ा ज्ञान मिल चुका था और राजा भी समझ गया था कि दुनिया में परोपकार से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। जो परोपकार करते हैं वही भगवान के सबसे प्रिय होते हैं। साध संगत जी, जो व्यक्ति निस्वार्थ भाव से लोगों की सेवा करने के लिए आगे आते हैं, परमात्मा भी हर समय उनके कल्याण के लिए यत्न करता है। इसीलिए तो हमारे पूर्वजों ने भी कहा है, परोपकाराय पुण्याय भवति, अर्थात दूसरों के लिए जीना, दूसरों की सेवा को ही पूजा समझकर कर्म करना। परोपकार के लिए अपने जीवन को सार्थक बनाना ही सबसे बड़ा पुण्य है। और जब आप ऐसा करेंगे तो खुद ही आप ईश्वर के प्रियम भक्तों में शामिल हो जाएंगे। जब आप दूसरों का मंगल करोगे तो आपका तो मंगल खुद ही हो जाएगा। इसीलिए तो कहा भी गया है, परहित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। जून का महीना था, भयंकर गर्मी पड़ रही थी। एक तीक्ष्ण बुद्धि संपन्न मिलनसार एवं व्यवहार कुशल पढ़े लिखे युवक को खूब भटकने पर भी नौकरी नहीं मिल रही थी। धूप में वो नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहा था। भटकते भटकते वो युवक एक ऐसे मैदान से गुजरा जहां अपने आप में मस्त एक वृद्ध घसियारा प्रभु के भजन गाता हुआ घास काट रहा था। वो युवक उस घसियारे के समीप गया और बोला, बाबा, इस मामूली घास को बेचकर तुम अपने परिवार का गुजारा कैसे करते होंगे? घसियारा थोड़ी देर चुप रहा, फिर मुस्कुराते हुए बोला, बेटा, भले ही मैं गरीब हूँ, लेकिन मैं बड़ी बड़ी इच्छाएं नहीं पालता। जो मिलता है उसी में ही संतोष कर लेता हूँ। युवक कहने लगा, बाबा, क्या तुम्हें अपनी गरीबी का क्षोभ नहीं होता? घसियारा कहने लगा, बेटा, यदि मैं पढ़ लिख कर ऊंची आकांक्षाओं वाला व्यक्ति होता तो भी मैं क्षुब्ध ही रहता। तुम तो काफी पढ़े लिखे लगते हो, फिर भला मैं तुम्हें क्या समझाऊं? हाँ, इतना जरूर कहूंगा कि धन ही सब कुछ नहीं होता, संतोष धन से बढ़कर कोई धन नहीं। अब वो वृद्ध घसियारा देखने में तो साधारण लग रहा था, पर उसके जवाब ने युवक के हृदय को झकझोर दिया। वो युवक कुछ देर तो अवाक सा उस घसियारे की ओर देखता रहा, फिर बोला, बाबा, धन के अभाव में इच्छा होते हुए भी क्या तुम कभी परोपकार कर सकोगे? वो वृद्ध घसियारा जल्दी से बोला, बेटा, अच्छे एवं सच्चे व्यक्ति को परोपकार के लिए धन का अभाव कभी नहीं खटकता। मैं भीख मांगकर भी कुआं खुदवाना चाहता हूँ। तपती दोपहरी में जब लोग ठंडा पानी पीकर तृप्त होंगे तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं होगा। मैं इस गरीबी में भी बहुत ही मजे में हूँ। ये सुनकर उस पढ़े लिखे युवक का सर श्रद्धा से झुक गया। वो विचारों में डूब गया और सोचने लगा, जिनका कहीं अंत नहीं, जिनमें कहीं तृप्ति नहीं, ऐसी इच्छाओं की आग में मैं बाहर भीतर दोनों ओर से तप रहा हूँ, और ये घसियारा सूखी रोटी खाकर भी मस्त है। अपनी पढ़ाई का अहंकार लेकर इस तपती दोपहरी में मैं द्वार द्वार की धूल फांक रहा हूँ, और ये घसियारा अनपढ़ होकर भी मुझ पढ़े को जीवन निर्माण का पाठ दे रहा है। पढ़ लिख कर मैं तो अपने में ही सिमट गया, मैंने कभी दूसरों की भलाई की चिंता ही नहीं की। मुझसे तो ये अनपढ़ घसियारा ही अच्छा है। उस घसियारे की कुछ बातों ने युवक के जीवन को बिल्कुल बदल दिया। उस युवक ने नौकरी का विचार छोड़कर अनपढ़ लोगों को पढ़ाना शुरू कर दिया। छात्रों से मिली गुरु दक्षिणा से उसका जीवन चलता रहा और उसी में ही उसे आनंद आने लगा। आगे चलकर उस युवक ने नेपाली भाषा में रामायण की रचना की, जो आज भी नेपाल में श्रद्धा से पढ़ी जाती है। अपनी कृति से वो युवक अमर हो गया। उसका नाम था भक्त शिरोमणि भानु। साध संगत जी, कहने का भाव यही है कि जब तुम दूसरों के लिए सोचते हो तो ईश्वर स्वयं तुम्हारी मदद करता है। इसीलिए मनुष्य को ऊंची आकांक्षाओं के मोह में न पड़कर जो मिले उसी में ही संतोष करते हुए परोपकार में लगे रहना चाहिए। आप दूसरे का मंगल करोगे तो आपका तो मंगल हो ही जाएगा, क्योंकि जिसका आप मंगल करते हो उसके हृदय में बैठा हुआ दाता लुटाए बिना नहीं रहता। आज की ये साखी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.